देखो मैंने देखा है सांप लोगों को डस देते हैं, पेटी बना देते हैं, ये चीज मैं पहली बार देख रहा हूँ कि यार लगभग एक बंदे को रूला डाला, आप सूथ सकते हो कितने जाता सांप होंगी यहाँ पे तो भाईलो कैसे हूँ, तो यार वेलकम दी बैग, बैग दे वेलकम और स्वागते आपको एक बिरा नूँ, गलत सीन से भरे पड़े इंटरंस, पब जिदो मुपाईल गेम प्ले वीडियो में, अब इस मैच को खेल के यार आखिर में मुझे ऐसा लग रहा था कि ये कलासिक नहीं, ये एक टूर्णामेंट चलना है, बंदे इतना खतरनाक और इतना सेव खेल लेते की क्या ही बताऊं, और इस मैच में साब का चकर मौत से टककर कुछ जादा ही दबा के होता है, खैर वो सारे सीन थोड़ा आगे जाके होंगे, लेकिन फिलाल यार मिल्टी रेविया रखे हैं, अब यहां उतरते ही मुझे छत पर टोमी गन मिल जाती है, और दो बंदे नोक भी कर चुका हूँ, अब यहां पर मैं तीन बंदों को पेल चुका हूँ, दो की पेटी भी बन चुकी है, तीसरे की भी बना देंगे, लेकिन इनका एक चौता बंदा बिल्कुल कायब है, अब वो बंदा मेरे को बहुत परिसानी देगा, खेर जो भी हो फिलाल मैं रिलोड वगेरा करता हूँ, तीन किल मिली चुकी है, और आगे वाले बिल्डिंग से भी आर फुटी स्टैप दबा के आ रहे थे, इसका मतलब दूसरी टीम के कम से कम दो ढाई बंदे इधर बैठे पड़े हैं, अब मैं आया तो इन्हें पेलने के लिए इथाल, लेकिन यार हेलमेट वेस्ट भी मिल गई तो बढ़िया ही है, अब गेम के सुरुवात में ही यार इन लोगों पे इतनी सारी गोलियां पड़िये कि ये मैं यहां पे था भी नहीं, मैंने बस दर्वाजा खोला भाई ने दर्वाजे को उड़ा दिया, मतलब यार गोलियों की कमी बिल्कुल भी नहीं है इधर पे, अब ये लोग गोलियां यहां पे दर्वाजे फाड़ के ऊपर की तरफ भग लेते हैं, और ऊपर जाके कमरों मे गुच जाकते हैं छुपके, अब चोड़ चोड़ में इन लोगों ने दर्वाजा तोड़ा था तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी दर्वाजा तोड़ूं और उसी चक्कर में बंदा चपेट में आ गया, और अब इन लोगों के टीम मेट किधर बैठे पड़े हैं किसी को नहीं पता, यार ये चीज मैं समझ नहीं पता, बंदे सुकौड घेलते हैं, दो बंदे मिल्टी रेरी, दो बंदे जरकी पहुचे होते हैं, खैर जो बियो इन पे लूट दवा के पड़ी होती है, यार गो क्या होगा जिन्दगी में, और यार इस मैच में मैं बंदे डूंड डूंड के बहुत परिसान हो जाऊंगा, देखो यार आगे सब कुछ देखने को मिलेगा, खैर इसके बाद मैं वापीस आ रहा होता हूँ, ये सोचके कि गाड़ी लेके निकलता हूं रसकरने, और जाते जाते मुझे एक बंदा मिल जाता है, अब ये अकेला बंदा उसी टीम का बंदा है, जिसके उतरते ही मैं तीन बंदे पेल चुका था, हाना तो वो तीन बंदे मैंने पेल दिये, लेकिन उनका बदला लेने भाई यहां पे बैठे पड़े हैं, मतलब कहां कहां नहीं अब जाके फायर कर रहा है बंदा जब मैं उपन से बख के आ रहा हूं, अब देखो मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं है क्योंकि यार बंदा फायट लेना चाता है, गूलियां चला रहा है, तो हमारे भाई छत में बैठे हैं, तो यार हम भी छत पे ही पहुँच जाते हैं और इस बात को लेके मैं बहुत गलत था, जो मैं ये सोच रहा था ना कि यार बंदा आखिर कार जाके फायट लेगा, भगके थप चुका है वो, लेकिन नहीं यार हमारे भाई में भी पहुँच जोजबा की है, अब देखो जब केम्पिंग का सीनी होता है, ये तब तक यार एक कमरा कमरा चेक करना पड़ेगा क्योंकि भाई ने फुटी स्टैप देना बिलकुल बन कर दिया है, मतलब तेजी में बंदा नीचे कूदा उसके बाद नजाने कहां पे कैम्प बिचा दिया, तो मैं उपर धीरे धीरे करके देख रहा होता हूं यार डर बहुत लग अब मैंने सोचा था यार बंदे को मजाक में मस्ती में पेलूंगा, भाई पे वैसे बी टीपी थी जैसी रिलोट पे जाएगी मैं अंदर गुच जाऊंगा, लेकिन पता चलता है यार मजाक उस बंदे ने मेरा ही बना दिया, मतलब कैसे बेवोकूफो की तरह ठिला मैं, ब मैं इतना तडपा होना की क्या ही बताऊं, वहां से बाई के लिए मैं आया सीधा यहां पोचंकी पे, पोचंकी खाली होता है बिल्कुल, पोचंकी के बाद ये सस्ते घरों पे गया क्योंकि यार केंपिंग कही पे भी हो सकती है, ये घर भी बिल्कुल बिल्कुल खाली होते हैं जोर्ज में भी एक बंदा क्या बोड तक नहीं मिलता एक बॉड एक बोड तक मेरे कौण और यार रोज़वक में इसलिए नहीं गया क्योंकि वह upright धी है चैसंद के बाद में वेल में में हार मांचुका हो तो वह मैं वोलतों यार bleibt जो नी खेलूंगा हर एक बंदे को घुस घुस के पेलेंगे चाहे वो सापी क्यों न बनाओ अब इस गोली की आवाद सुनके मुझे जो खुसी हुई न यार वो हट से ज्यादा अलग लेवल पे थी और इस मैच में मैंने कम से कम 15 मिनट सिर्फ और सिर्फ गाड़ी चलाई है बगेर किसी बंदे को ढूंडे बगेर कुछ करें सिर्फ पट्रोल बरबात किया है अब आख बंदे मैंने और इधर पे तीन-तीन बंदे बैठे होते हैं और इन तीन बंदों को पेलने के बाद हमारे किल की गाड़ी बिल्कूल भी नहीं रुकती मतलब बहुत छोटा हो चुका है जोन यार काफी छोटा हो चुका है बीच में कोई भी लडाई नुई लेकिन अब जब लडाई सुरू हो चुके है यार ये खतम होने का नाम नहीं लेगी जब तक चिकन नहीं होता है यार तब तक लडाई चलती रहेगी और अगर आपने देखा होगा तो कोई उपर से कार 98 भी पटका रहा था और इस मैच में मैं किल के लिए किसी भी हद तक जा सकता हूँ तो टैंसर मतलब यार उनको भी घुश के पेलेंगे जाई रहा हूँ यार थोड़ा लूट लेता हूँ फिर चल के पेलते हैं और इन खर 98 वाले बंदो को पेलने के बाद यार मेरा किल का लाज़ थोड़ा सा थोड़ा सा कम होता है मैं देखता हूँ यार 11 किलो चुके हैं मैं बोलता हूँ थोड़ा सा तमीज से रस करेंगे लेकिन उतने में ही अब मैं बिल्कुल बिल्कुल चाहता था कि यार मैं थोड़ा तमीज से खेलू क्या पता हो जाए बढ़िया किल लेकिन इस चीज के बाद ना मैं बोलता हूँ तमीज गया कदू लेने बंदा चाहे लेटा हो चाहे उल्टा लेटा हो चाहे पेट के बल लेटा हो कहीं पे भी साम पनाओ हर एक बंदे को रस करके पेलेंगे गुश के पेलेंगे क्योंकि इस टाइम पे यार मेरे को कदू भरकनी पड़ता मैं जीतू या ना जीतू इस टाइम पे मेरे को बस इतना है कि यार रस करना है और पेलना है बंदो को अब हमारे वो भाई डीपी बहुत बढ़िया चला रहे थे हरा मतलब एकाद गोली मारी वहिया मेरी पेटी बना सकता था बंदा लेकिन यार AWM AWM होती है मेरे जैसे सस्ते सनाई पर भी अगर गलती से पेल दे एक हैट सोट बंदा तो भी नौको जाता है तो बंदा नौको चुका है और आपको पता है क्या करने वाला हूँ मैं गाड़ी ठोकी चार बंदे हो 14 बंदे हो गुसके पेलना है चार बंदे भी नहीं होते है कमी बंदे होते है लेकिन यार जब रस करने की लाला चुती है न जब किल की लाला चुती है तब बंदा एक होच चाहे आदा गुसके मारना ही पड़ता है तो ये लोग रिवाइब अगेरा हो चुके हैं और इन्होंने लगा दी है टीपी भी अपनी और एक बंदा यहीं पे कूद कादरा है तो मैं अपना नेड निकालता हूँ और इस कदर पेलता हूँ जिससे आर कोई भी चकमा खा जाए किसी को भी लगेगा मेरे नेड बहुत मह देंगे हैं लेकिन आपको पता है क्या होगा और इसी के साथ ये दोनों डीपी वाले बंदे ठिल जाते हैं दो ही बंदे बैठे पड़े थे मुझे नहीं पता है किसकी टीम के हैं लेकिन सही यार दो किल भी मिल गई बहुत ही बढ़िया है कम से कम 13 किल तो ही और देखो AWM की गोलियां बहुत कम बची है मेरे पे वैसे भी यार जादा हूँगी तो भी मैंने कुछ नहीं उखाड़ना लेकिन हाँ इस मैच में AWM भी बहुत कामाती है तो मैं गाड़ी गुमाई रहा होता हूँ क्योंकि 13 किल से कद्दू कुछ नहीं होगा कुछ भी नहीं होने का 13 किल से तो मैं देखता हूँ यार घरों पे तो कोई भी नहीं बैठा है इसका मतलब यार हर एक बंदा उपर पहाड़ियों में जा चुका है सा यार हो जाओ क्योंकि यहां से न एक्सियोन बंद ही नहीं होगा भाई एक्सियोन पे एक्सियोन तब तक जब तक चिकन न हो जाए तो मैं यहां गाड़ी रोखता हूँ और आगे बंदे देखता हूँ अब आगे पे दो तीन बंदे अभी भी जिन्दा हैं मुझे तमी से काम लेना चीए लेकिन मैं क्या करता हूँ बिल्कुल उल्टा करता हूँ गाड़ी पे बैठता हूँ और मूपे ले जाओंगा गाड़ी उनके और इसी के साथ अपने को तीन केल और मिल जाते हैं अब देखो उजी बहुत ही खतरनाक गन है मैं भी मानता हूँ लेकिन यार गाड़ी वाले बंदों पे उजी चलाओगे तो शायद ही कुछ उखड़ेगा या तो आपका एम बहुत ही खतरनाक होना चाहिए कि यार चार ग से चल रहा है दबा के गोलिया चल लिया आगे और नीचे से एक बंदा भकते वे भी आ रहा होता है तो यार एक किल एक किल होती है एक किल भी बहुत माइने रखती है तो उसे पकड़ा मैंने पहले अब देखो सीन क्या है यार मेरे 17 किल हुई ही चुके हैं अगर मैं तमीज से भी खेलूँगा थोड़ा सेब भी खेलूँगा तो भी ठीक ठाक किल हो जाएंगे लेकिन जैसा कि मैंने बोला यार पूरे मैच भर में कद्दू कुछ नहीं हुआ इसलिए यार अबे नहीं पेला तो कब पेलेंगे बंदों को तो मैं उठाता हूँ गाड़ी और आगे जाने की पूरी चाहत है मेरी लेकिन किल भी चुरानी है और यार चाहे मैं कितनी कोशिस कर लू सेब खिलने की लेकिन यार ये जो गूलियों की आवाज आरी है ना इसे सुनके मेरे से बिल्कुल रुकानी जा रहा तो यार तैयार हो जाओ क्यूंकि साप का चकर मौच से टककर दबा के होने वाला है यार बंख कर दो डाला है यार लेकिन अर्ट कर दो लेकिन अर्ट कर दो खिल दो यार जो मेरे सामने पर लेटा वाए यारी जी जी जाए और यार लोगों के साथ गिलिच भी खतरनाक वाले होते हैं उस बंदे ने मेरे मूँ के सामने कम से कम 500 गोली चला दी एमफोर से 500 गोली यहाँ पे हम 30-40 गोली चला के चुप बैठ जाते यार वो साब भी बना पड़ा है और गोली चला जा रहा है ऐसे गिलिच मेरे साथ क्यों नहीं होते खेर जो भी हो मेरे ख्याल से उसका नेट धुका दे गया और पेटी बनी चुकी है और अपन 40 गोली से काम चला लेंगे और यहाँ पे हर एक बंदा हर एक बंदा लगभग साम बन रखा होता है तो मैं थोड़ा पीछे की तरफ आता हूँ और यार मेरे से सनाई पर लोंग रेंज में तो कदू भी नी चलती लेकिन यहाँ जब मुग के सामने बंदा लेटा है तब मैं सनाई पर से ठीक सर पे गोली पेल ला हूँ तो भाई लोग यार इस गलती से हेटसोट के लिए लाइक के बटन को ठोका पीटी करके नीला टैप करना मत भूलना पता नहीं यार इस मैच में मैं कुछ जाते ही जूस में आ गया था वैसे जूस में आके कभी बेहूसी भी हो जाती है लेकिन इस मैच में ऐसा कुछ भी नहीं होता और जैसा कि मैं बोली राता है यार हेटसोट लगता नहीं वैसे उसका सिर्फ पाउँ दिख रहा होता है लेकिन यार सर दिखता तो कौन समय कुछ उकार लेता बाई इस पेड़ के पास है वाँ बाई इस पेड़ के उपर भी एक है अब काड़ी था है अब यहाँ उपर की सैड़ आ के यार मैं नजाने कितने बंदे पेल चुका हूँ कितने बंदों को हेटसोट पेला कितनों को लेटते वे पेला उसके बाद भी बंदे खतम होने का नाम ही नहीं ले रहे मतलब ऐसा लग रहा था यार ये एक टूर्णामेंट चल ला है ऐसा भी नहीं क्यों कोई सस्ते वाला नहीं यार लाकों रूपे लगे पड़े हैं लोगों के खेर हम तो फिर भी बत्तमीजी से रस कर रहे हैं दो बंदों को पेल दिया एक और बाकिये उपर और यहां पे साप बनने के साथ साथ लोग नेट का भी परियोग कर रहे हैं उपियोग होता है शायद उपियोग कर रहे हैं उपर भी बंदा लेटा है और दिख जाता है मुझे अब यहाँ पे मेरा टीमेट यार लगभग रो पड़ता है सापों की वज़ा से देखो मैंने देखा है साप लोगों को डस देते हैं पेटी बना देते हैं ये चीज मैं पहली बार देख रहा हूं कि यार लगभग एक बंदे को रूला डाला आप सूथ सकते हो कितने जादा साप होंगे यहाँ पे बंदा रूने को है यार बहुत गलत होता है लेकिन आखिर कार जाके सारे साप ठिल जाते हैं और अगर आप मेंसे किसी ने यार गिना है कितने साब पेले मैंने यहाँ पे तो यार कमेंट में ज़रूर बताना मैं भी तुद देखो कितने साब थे और अब एक आखरी बंदा बाकी होता है और यार आपको भी पता है मेरे को भी पता है किधर पे लेटा है वो बंदा हाँ ये वही बंदा है जो दिरॉप के पीछे लेटा था अपना पाउँ दिखा के और इसको पेलेंगे भी पाउँ पे गूली मार के और वो बंदा अभी तक उस दिरॉप के पीछे से कहीं पे भी नहीं ला मुझा लगाया और साप है रेंगते रहते हैं कहीं और पहुँच गया होगा लेकिन नहीं वो बंदा उधर पे ही लेटा पड़ा है बिलकुल तो यहां पे मैं बूश्ट बूश्ट कर लेता हूँ क्योंकि जब मैं खेल ला हूँ तो मुझे पक्का नहीं पता हूँ ता बंदा किधर है लेकिन आखिर कार जाके दिख जाता है वो अब हमारे टीमेट बोलते हैं भाईया नेट कर दो और मेरे पे तीन नेट पड़े होते हैं क्यों ना कुशिस करके देख लिया जाए वो भाई कैसे ने मरा और यार कैसे नहीं मरा ये तो मैं कभी नहीं समझ पाऊँगा जिन्दगी में कभी नहीं ठीक है मतलब तीन नेट फेक दिये तीनों डिरॉप के आसपास गिरे वो साप वाला बंदा डिरॉप के कभी इधर पार आ रहा है कभी उस पार जा रहा है और हर बार नेट से बन जाता है वैसे मेरे को 100% पता है वो एक जगह पे रहता न तो भी मेरे नेट से बन जाता है यार इतने सस्ते होते हैं मेरे नेट खेर आखिर मैं बाई का पाऊँ दिखता है मतलब लेटे पड़े होते हैं पाउं पे 2-3 गोली पेलता हूं और बंदा ठिल जाता है AWM भी पाउं पे चटकाई थी और इसी के साथ देखते ही देखते कितने किलो गए 28 किलो जाते हैं देखो मुझे सही बतारो मुझे कहीं से भी नहीं लग रहा था कि 28 किल इस मैच में उपाएंगे लेकिन क्योंकि आकरी सरकल पे इतने जादा बंदे जिन्दा थे हर एक साप बना पड़ा है और हर किसी को गुसके पेला तो हाँ यार किल होई जाता है तो बस भाई लोग आज की वीडियो में इतने बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते इस सापो से भरे गेम पिले के लिए लाइक पिलना मत भूलना यार बिलकुल ठोका पीटी करके नेला टैप कर दो और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सबिस्क्राइब मेरी और भी ऐसे डेटता और सस्ते नेट देखने के लिए और हेट सोट यार मुझे नहीं पता कैसे लगा लेकिन मजा टैप आ गया देखके तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में